मध्यप्रदेश में एक बार फिर शराब को लेकर सियासी जंग शुरू हो गई है। पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के शराब बेचने को लेकर सरकार पर किए हमले पर मंत्री jitu patwari ने उनको जब झूठा कहा तो विधायक vishwashsarang ने jitu patwari को अपना कद देखकर संभलकर बोलने की सलाह दे डाली। jitu patwari ने शराबबंदी पर कुछ तर्क गिनाए। उन्होंने कहा कि जब शिवराज की सरकार थी, मैं विपक्ष में था, तब शराबबंदी पर शिवराज ने सदन में कुछ तर्क रखे थे और अब वे कांग्रेस सरकार पर आरोप लगा रहे हैं। पटवारी ने शिवराज पर बोलते हुए कहा कि शिवराज का सत्ता के अंदर का तर्क और बाहर का तर्क अलग अलग रहता है। जीतू यहीं नहीं रुके, उन्होंने आरोप लगाया कि शिवराज झूठ और दोहरे मापदंड पर राजनीति करते हैं। जीतू के इतना कहते ही पूर्व मंत्री vishwashsarang ने पटवारी को बहकावे में जीने की बात कही। सारंग ने जीतू को अपना पद और अपना व्यक्तित्व देखकर ही टीका टिप्पणी करने की बात कही है।
तो यहाँ रह पा रहे हैं प्रदेश में, पहले बोलते कि हम जाएंगे नहीं इसमें शामिल होने के लिए।
नहीं, बात यह है कि शिवराज सिंह चौहान जी का आज बयान मैंने देखा, पढ़ा, जिसमें उन्होंने कहा कि मध्यप्रदेश में शराब को लेकर उन्होंने टांटिंग की। मैं आदरणीय शिवराज सिंह चौहान को याद दिलाना चाहता हूं कि मेरे प्रश्न के उत्तर में आपने 10 देशों का जिक्र करते हुए शराबबंदी क्यों नहीं होना चाहिए, इसका उदाहरण देते हुए आपने तर्क दिए थे। मेरे प्रश्न के उत्तर में जब आप मुख्यमंत्री थे, मैं विपक्ष में एक विधायक की भूमिका निभा रहा था, तब शिवराज सिंह चौहान से मैंने अनुरोध किया था कि इस देश में, प्रदेश में शराबबंदी चूँकि बिहार में हो सकती है, गुजरात में हो सकती है, तो यहाँ क्यों नहीं हो सकती है। तो तर्क समेत लिख के विधानसभा के पटल पे जो उत्तर दिया, उसमें उन्होंने 10 देशों का जिक्र करते हुए क्यों शराब बंदी नहीं हो सकती, इसके तर्क दिए थे। मैं हमेशा से कहता हूं कि शिवराज सिंह चौहान का सत्ता में रहते हुए तर्क अलग होते हैं और सत्ता के बाहर जाते हुए तर्क अलग होते हैं। दोहरे मापदंड से पॉलिटिक्स करते हैं। झूठ की आदत इतनी बड़ी है उनको कि सत्ता में रहते थे 21,000 झूठ बोले, जिसकी घोषणाएं अधूरी रह गई।
आप नीति बनाओगे और नीयत साफ नहीं होगी तो उस नीति का कोई मतलब नहीं होगा। यूं ही ना चल पड़ेगा ज़माना किसी के साथ, नीयत भी नेक चाहिए गांधीगिरी के साथ। तो अपनी नीयत साफ करिए, उसके बाद इस तरह की नई नीतियाँ बनाइए।
खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकन दबाइए और इंडिया फर्स्ट न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड भी करें।